हाय फ्रेंड्स, मैं dr.amit maheshwari आप सभी का स्वागत करता हूं आज की इंफॉर्मेटिव वीडियो में। और आज हम बात करेंगे business की growth स्ट्रेटेजी के बारे में। और पिछले बहुत लंबे समय से हम बड़े बुजुर्गों की बात सुनते आए हैं कि काम पर ध्यान दोगे तो काम चलेगा। बिल्कुल ठीक बात है, काम पर ध्यान दोगे तो काम चलेगा। इसी बात को हम दो भाग में बांटते हैं। यदि आप काम पर ध्यान दोगे तो काम चलेगा और यदि आप growth पर ध्यान दोगे तो business की growth भी होगी, क्योंकि पहला सिद्धांत तो सिद्ध हो चुका है और दूसरा सिद्धांत बहुत सारे बड़े business ओनर ने सिद्ध कर दिया है। आज हम बात करेंगे business में कैसे हम सक्सेस हासिल करें और अपने business को नेक्स्ट लेवल तक लेकर जाएं। और वो नेक्स्ट लेवल का मतलब है अपनी sales को 2 time, 3 time, 4 time, 5 time, up to 10 time तक हम मल्टीप्लाई कर सकें। उसके लिए बहुत ज़रूरी है कि हमें business की Layer's को समझना होगा कि यदि आप अपने business को डेवलप करना चाहते हैं, एक्सपेंशन की ओर जाना चाहते हैं, तो आपको business की अलग-अलग Layer's पर काम करना होगा। एक सामान्य बिजनेसमैन के साथ पता है क्या प्रॉब्लम है? प्रॉब्लम ये है कि वो पूरे दिन business के ऑपरेशन में ही फंसा रहता है। जैसे कौन सा मटेरियल जाना है, कौन सी गाड़ी आनी है, किस क्लाइंट का बिल बनना है, किस क्लाइंट का बिल बन चुका है उसका डिस्पैच जाना है, किसकी sales रिटर्न वापस आ रही है, किसकी प्रॉब्लम क्या है, वो इन्हीं ऑपरेशंस में फंसा रहता है। इसीलिए वो कभी भी growth के बारे में सोच ही नहीं पाता। तो आपको क्या करना है, आपको अपने 30 दिन के समय में लगभग आधा समय अपने business को चलाने पर लगाना है और बाकी आधा समय अपने business को बढ़ाने पर लगाना है। मेरा कहने का मतलब ये नहीं है कि आप 15 दिन केवल केवल business growth पर बात करें और 15 दिन केवल business चलाने पर बात करें। आप अपने दिन के दिनचर्या को दो भागों में विभाजित करें। पहले भाग में आप अपने रूटीन business को चलाने पर काम करें और दूसरे भाग में अपने business को बढ़ाने पर काम करें। ठीक इस तरह से हम ये कह सकते हैं pre lunch and post lunch. और ज़रूरत के हिसाब से, फ्लेक्सिबिलिटी के हिसाब से इस शेड्यूल में चेंज करते रहें, लेकिन नियम यही होना चाहिए कि एक महीने में 15 दिन की जो एवरेज आए वो business growth पर आए, तभी आप अगले लेवल पर अपने business को ले जा सकते हैं। और आज हम बात करेंगे 5 लेयर ऑफ business क्या है और कौन से ऐसे तरीके हैं जो अलग-अलग लेवल पर business को growth करने के बाद हम एक्सपेंशन तक जा सकते हैं। 5 लेयर ऑफ business को समझने के लिए ना हमें business के प्रारूप को समझना होगा। हमारे business में अलग-अलग लेयर बनी होती हैं। जैसे सबसे पहली लेयर है marketing. फ्रेंड्स, किसी भी business में sales का जो वॉल्यूम है वो इस बात पर निर्भर करता है कि आपकी marketing या एडवर्टाइजमेंट स्ट्रेटेजी क्या है। क्यों? क्योंकि जितनी बेहतर marketing होगी उतनी ज़्यादा नंबर ऑफ leads आपके पास आएंगी। जितनी ज़्यादा नंबर ऑफ leads होंगी उसी रेशो में आपका लेवल ऑफ कन्वर्जन होगा, और जितना ज़्यादा कन्वर्जन होगा उसी कन्वर्जन में से आपको रिपीट ऑर्डर मिलने वाला है। और जब क्लाइंट आपको रिपीट ऑर्डर देते हैं तो इसका मतलब वो आपके प्रोडक्ट या आपकी सर्विसेज से सेटिस्फाई हैं, जिसकी वजह से वो आपको रेफरल क्लाइंट्स भी देते हैं। मैंने आपको कहा sales कन्वर्जन के बाद ही ये डिपेंड करता है कि रिपीट ऑर्डर कितने आएंगे और रिपीट ऑर्डर के आधार पर ही आपको नंबर ऑफ रेफरेंसेस मिलना शुरू होंगे। चलिए इस 5 लेयर ऑफ business को ना थोड़े डिफरेंट तरीके से समझते हैं ताकि हम ये समझ पाएँ कि हमें किस लेवल पर काम करना है। मैंने आपसे कहा marketing करनी है, लीड जनरेट करनी है, लीड को sales में कन्वर्ट करना है और कन्वर्टेड sales से रिपीट ऑर्डर लेना है और रिपीट ऑर्डर जिन क्लाइंट्स के आएंगे वही आपको रेफरल देने वाले हैं। चलो इसको बिल्कुल अलग क्रम से बात करते हैं। मान लीजिए आपके business में sales की जो कन्वर्जन है वो है लगभग 100 leads पर मंथ। आप हर महीने 100 लीड को कन्वर्ट कर लेते हैं, मतलब हर महीने 100 क्लाइंट आपसे सेल में आपका मटेरियल बाय कर लेते हैं, सर्विसेज आपकी बाय कर लेते हैं। अगर आप अपने sales के कन्वर्जन को बढ़ाना चाहते हैं तो इसी रेशो में हमें ऊपर की तरफ चलना होगा। मैं मान लेता हूं कि जितनी भी नंबर ऑफ leads आपके पास आती हैं उसमें से 10% लीड ही sales में कन्वर्ट होती हैं। इसका मतलब जो sales की leads आपके पास कन्वर्जन में आई हैं वहां पर आपने 1000 leads जनरेट की होंगी, तभी उसका 10% 100 लीड आपके sales में कन्वर्ट हो गई है ना। तो इसका मतलब अगर 100 leads, 1000 leads आपके पास आई हैं तो आपने कम से कम इतना एडवर्टीजमेंट किया हो कि 10,000 leads के आसपास आने की पॉसिबिलिटी हो। मतलब सबसे इंपॉर्टेंट बात क्या है, अगर आप अपने sales के कन्वर्जन को बढ़ाना चाहते हैं, मान लीजिए इसको आप 150 करना चाहते हैं, तो इसका मतलब प्रोपोर्शनेट रेशो में आपके पास 1500 leads होनी चाहिए। इसका मतलब कम से कम आपको 15,000 लोगों तक अपनी जानकारी को पहुंचाना होगा। यही रेशियो ज़्यादातर रहता है। हो सकता है कि sales का कन्वर्जन 10% ना हो, 6%, 8%, 5% तक भी हो, तो आपको इसी रेशो में काम करना होगा। अब एक बात और इंपॉर्टेंट, जो लोग आपसे sales लीड में कन्वर्ट हो जाते हैं उसका केवल 10% ही आपको रिपीट ऑर्डर देने वाले होते हैं। मतलब यदि आपके पास 100 लीड कन्वर्ट हुई हैं तो केवल 10 लोग ऐसे होंगे जो आपको रिपीट ऑर्डर देते होंगे और इन्हीं 10 लोगों में से मिलने वाला रेफरल आपके पास होगा। और रेफरल का परसेंटेज ऑफ मैच्योरिटी होता है ना, वो कई गुना ज़्यादा होता है। इन 10 लोगों में से लगभग मान लीजिए 4 से 5 लोग आपको रेफर करते हैं, तो यहाँ पर जो sales का कन्वर्जन आने वाला है वो लगभग 40 से 50% का आएगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पर आपके प्रोडक्ट, आपके सर्विसेज की क्वालिटी के अलावा आपके सेटिस्फाइड कस्टमर का जो क्रेडिबिलिटी है वो इसमें जुड़ जाती है, जिसकी वजह से जो रेफरल business है ना उसका sales कन्वर्जन वॉल्यूम हमेशा ज़्यादा होता है, परसेंटेज हमेशा ज़्यादा होता है। अब हमें करना क्या है, सबसे पहले हमें फोकस करना है हमारी marketing strategy को।
अब marketing strategy को आप कैसे फॉलो कर सकते हैं ये थोड़ा सा मैं आपको बताता हूँ। आप जब अपनी marketing strategy को फॉलो करेंगे ना, तो आपको ये देखना होगा कि मुझे लीड कन्वर्जन कितना चाहिए, उसी रेशो में हम marketing को फॉलो करेंगे। और marketing हम दो तरह से करते हैं, एक तो ट्रेडिशनल marketing और एक मॉडर्न marketing. और ट्रेडिशनल marketing में क्या आता है, आपकी कंपनी के एग्जीक्यूटिव जो साइट विजिट करते हैं, आप होर्डिंग्स लगाते हैं, बोर्ड्स लगाते हैं, पोस्टर्स लगाते हैं, इसके अलावा आप पैम्पलेट डिस्ट्रीब्यूशन कराते हैं, आप न्यूज़पेपर एडवर्टीजमेंट देते हैं। ऐसे बहुत सारे ट्रेडिशनल तरीके हैं जहां से हम अपनी marketing की स्ट्रेटेजी को ठीक तरीके से इंप्लीमेंट करके ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक अपनी इन्फॉर्मेशन को पहुंचा सकें। और मॉडर्न marketing में क्या आता है, इसको हम दोनों तरह से कर सकते हैं, ऑनलाइन भी और ऑफलाइन भी। ऑनलाइन में क्या मेथड है, देखिए marketing के जितने मेथड है ना, उसके लिए एक सेपरेट वीडियो मैंने मेरे यूट्यूब चैनल पर दिया है। मेरा आपसे रिक्वेस्ट है उस वीडियो को ज़रूर देखें ताकि हम marketing की स्ट्रेटेजी को ठीक से समझ पाएँ और ज़्यादा जितनी marketing हम कर पाएंगे, लो कॉस्ट marketing हम कर पाएंगे, उतनी ज़्यादा नंबर ऑफ leads हमारे पास आने वाली हैं। फ्रेंड्स, लीड का कन्वर्जन रेशो अगर यदि आपका दस परसेंट है, बिना marketing को छेड़े हुए भी अगर आप अपना लीड कन्वर्जन का रेशो बढ़ा लेते हैं तो भी आपका sales वॉल्यूम बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। मैंने उदाहरण के लिए आपसे कहा था कि मान लीजिए आपकी जो marketing की leads आती हैं वो वन थाउजेंड leads आपके पास आती हैं। मैं मान लेता हूं कि आपके पास जो नंबर ऑफ लीड आती है वो वन थाउजेंड आती है और उसका टेन परसेंट कन्वर्जन होता है, मतलब सौ लीड आपकी कन्वर्ट हो जाती है इनटू sales में। अब हमें करना क्या है, हमें leads के फॉलोअप के सिस्टम को समझना है कि किस तरीके से राइट फॉलोअप अपने क्लाइंट का करें ताकि जो रेशो ऑफ कन्वर्जन है वो दस परसेंट से बढ़कर पंद्रह परसेंट, बीस परसेंट, पच्चीस परसेंट, तीस परसेंट और आगे तक बढ़ता जाए। और ये कब संभव है? जब आपकी फॉलोअप स्ट्रेटेजी बहुत बेहतरीन होने वाली है। इसमें इंपॉर्टेंट क्या है, लीड कन्वर्जन सबको बढ़ाने के लिए सबसे पहले आपको अपने बायर की नीड को समझना होगा। बायर की नीड को समझने के बाद उसकी ज़रूरत के हिसाब से आपको अपने प्रोडक्ट विद प्राइसिंग ऑफर करने होंगे। और यहाँ पर बड़ा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है कि जो बायर होता है ना, उसका लीड कन्वर्जन जो है वो केवल एक ही तरीके से बढ़ता है, यदि आप बायर की टेंडेंसी को समझ जाएं। मैंने आपको बताया था बायर तीन तरह के होते हैं, प्राइस कॉन्शियस, ब्रांड कॉन्शियस और क्वालिटी कॉन्शियस। आपको ये समझना होगा कि आपका राइट बायर कौन सा है और उसके बाद जब आप अपने प्रोडक्ट को उसको ठीक तरीके से ऑफर करेंगे तो आपका रेशियो ऑफ कन्वर्जन तेज़ी से बढ़ता जाएगा। और इंपॉर्टेंट ये बहुत रोल प्ले करता है कि आपका कन्वर्जन रेशो बढ़ेगा तो बिना marketing को बढ़ाए भी आप आसानी से अपने sales को वॉल्यूम को बढ़ा सकते हैं। अब इसके लिए ज़रूरत क्या है, इसके लिए ज़रूरत है फॉलोअप की स्ट्रेटेजी।
फॉलोअप की राइट स्ट्रेटेजी। देखिए फ्रेंड्स, मैंने कई बार sales टीम से पूछा कि आप फॉलोअप कितनी बार करते हैं, तो किसी ने कहा 5 बार, किसी ने 10 बार, किसी ने 15 बार, किसी ने 50 बार। काफ़ी सारे कॉर्पोरेट्स में जो टेलीकॉलिंग डिपार्टमेंट होता है, जहां अपने क्लाइंट्स को फॉलो किया जाता है, वहां जब हम बात करते हैं ना, तो बहुत सारे लोग कहते हैं मैं तो 50-50 बार फॉलो करता हूँ। फ्रेंड्स, फॉलो अप केवल 5 बार करना है। You have to follow your client only up to 5 time. अब ये 5 टाइम क्या है? फर्स्ट टाइम जब काउंट होगा जब आप अपने प्रोडक्ट की पूरी इंफॉर्मेशन अपने क्लाइंट को दे दें। पहला फॉलोअप क्या होगा? जब आप अपने प्रोडक्ट की पूरी इंफॉर्मेशन अपने क्लाइंट को दे दें। दूसरा फॉलोअप क्या होगा? जब आप क्लाइंट की नीड को समझ जाएं, जब आप क्लाइंट की नीड को समझ जाएं, उसकी ज़रूरत को समझ जाएं। तीसरा फॉलोअप कब होगा? उसकी ज़रूरत को समझने के बाद आप right product, right pricing, best quality और बेस्ट ऑफर के साथ आप उसे ऑफर कर दें, मतलब आपने अपना ऑफर दे दिया। चौथा फॉलोअप कब होगा? जब आपका क्लाइंट आपके क्यू एंड ए, जो भी उसके मन में सवाल जवाब हैं, उनको ठीक से समझ ले, आपसे पूछ ले। और पांचवा फॉलोअप क्या होगा? जब आपकी डील क्लोज हो जाए। मतलब पहली बार आपको कंज्यूमर की ज़रूरत को समझना है, इंटरेस्ट को समझना है और उसके बाद में उसकी नीड के अनुसार अपने प्रोडक्ट को ऑफर करना है और बाद में जो भी उसके मन के प्रश्न हैं उनको सॉल्व करना है और फाइनली डील को क्लोज करना है। यदि आप फॉलोअप की इस स्ट्रेटेजी को भी फॉलो करते हैं तो आप आसानी से नंबर ऑफ लीड का कन्वर्जन 10 से 15, 20, 25, 30 कहीं तक भी ले जा सकते हैं। अब इंपॉर्टेंट बात क्या है, अगर आपका sales कन्वर्जन रेशो भी अच्छा होगा तो नंबर ऑफ लीड से आपको मिलने वाला रिजल्ट भी ज़्यादा होगा। साथ ही साथ जब आपका sales कन्वर्जन अच्छा होगा, आपका क्लाइंट आपके प्रोडक्ट, आपके सर्विसेज, आपके कम्युनिकेशन, आपके प्राइसिंग, आपके डिटेलिंग से बहुत बहुत ज़्यादा सेटिस्फाई होगा, तभी वो आपको रिपीट ऑर्डर देगा। कई बार क्या होता है, आपने पूरा sales वॉल्यूम के फॉलोअप की स्ट्रेटेजी को ठीक से लगाया और क्लाइंट ने आपसे प्रोडक्ट ले भी लिया, लेकिन उसके बावजूद भी उसने रिपीट ऑर्डर नहीं दिया। इसका मतलब कई बार देखा गया है कि वो आपके प्रोडक्ट से तो सेटिस्फाई है, पर आपके वे ऑफ कम्युनिकेशन से, आपके स्टाइल ऑफ फॉलोअप से, आपके स्टाइल ऑफ डिलीवरी से, आपके कंपनी के सिस्टम से या आपके एम्प्लॉय से सेटिस्फाई नहीं है, जिसकी वजह से वो आपको रिपीट ऑर्डर नहीं दे रहा है। और रिपीट ऑर्डर देने के लिए आपका क्लाइंट 100% सेटिस्फाइड होना चाहिए। और जब आपका क्लाइंट सेटिस्फाइड होगा तो आपका जो sales वॉल्यूम है वो कितना भी परसेंट हो, 10, 15, 20, 25, अगर इसका 20% भी आपको रिपीट ऑर्डर मिलता है, मैंने एग्जाम्पल लिया था 100 leads आपके पास आती हैं जो कन्वर्ट हो जाती हैं sales में, और इसका 20% भी आपको रिपीट ऑर्डर देता है, तो क्या होगा, लगभग 20 लोग आपको रिपीट ऑर्डर देने वाले हैं। और मैंने कहा था अगर ये बढ़ जाए 150 हो जाए तो आपको 30 लोग रिपीट ऑर्डर देंगे, ये 200 हो जाए तो आपको 40 लोग रिपीट ऑर्डर देंगे। और ध्यान रखिएगा, जितना ज़्यादा लोग आपको रिपीट ऑर्डर देंगे वो उतने ज़्यादा आपके लॉयल कस्टमर होंगे, और जितने ज़्यादा आपके लॉयल कस्टमर होंगे उतने ज़्यादा नंबर ऑफ रेफरेंसेस आपको मिलने वाले हैं। और यहाँ पर भी वही बात काम करती है कि आपका और आपके कस्टमर का रिलेशन कैसा है। इसीलिए try to work on the best customer relationship. अगर आपका कस्टमर का रिलेशनशिप बेहतर है तो आपको बेहतर रेफरल मिलने वाला है। मतलब जो पैसा आप marketing में खर्च कर रहे थे, जो पैसा आप sales प्रमोशन पर खर्च कर रहे थे, जो पैसा आप एडवर्टीजमेंट पर खर्च कर रहे थे, केवल उसका 5% भी अगर आप कस्टमर सेटिस्फेक्शन पर लगा देते हैं तो आपको free of cost, free of cost referral मिलने वाले हैं जो आपके sales के वॉल्यूम को बढ़ा देंगे। इसीलिए फ्रेंड्स, 5 लेयर जो ये business की बताई गई है ना, इनको ठीक से फॉलो करना है। राइट marketing strategy को आपको लगाना है, उसमें से लार्ज नंबर ऑफ leads को कन्वर्ट करना है, और leads को कन्वर्जन करने के बाद आपका जो फॉलोअप का तरीका है, आपका level of satisfaction relationship with the client है, उसी के आधार पर आपको रिपीट ऑर्डर मिलने वाले हैं और उसी रिपीट ऑर्डर से आपको रेफरेंसेस मिलने वाले हैं। बहुत सारे लोग अपने business में सारा का सारा फोकस marketing पर लगाते हैं, लेकिन बारे बाकी सारे स्टेप्स को वो भूल जाते हैं। फ्रेंड्स, अगर आपके पास 10,000 leads आ रही हैं और कन्वर्जन रेशो आपका लो है तो आप marketing को बढ़ाकर भी ये काम कर सकते हैं, but that will be a very expensive for you. क्यों? क्योंकि 90% जो लोग हैं वो यदि आपसे प्रोडक्ट नहीं ले रहे, इसका मतलब ये नहीं है वो प्रोडक्ट नहीं ले रहे, वो प्रोडक्ट कहीं और से ले रहे हैं। और जब ये कन्वर्जन बढ़ता जाएगा तो आपका sales वॉल्यूम बहुत तेज़ी से बढ़ेगा। बहुत आसानी से अगर आप इन 5 लेयर को ठीक से समझकर फॉलो अप करते हैं तो आपका business 2 time, 3 time, 4 time and up to 10 time बहुत आसानी से बढ़ सकता है। और यदि आपके मन में sales वॉल्यूम को बढ़ाने के लिए कोई और आइडिया है तो मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताएं, ताकि बाकी लोग भी आपके कमेंट को देखकर इंस्पायर हों और वो भी कुछ ना कुछ फार्मूला अपनी इंडस्ट्री में इंप्लीमेंट करें। और यदि आपके मन में कोई भी प्रश्न है तो वो प्रश्न भी आप हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर पूछ सकते हैं। कोई भी इंफॉर्मेटिव वीडियो मिस ना हो उसके लिए इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करना ताकि वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे और अपडेट आप हमेशा रहें sales के, business के, growth के, मोटिवेशन के लेवल को अप करने के लिए। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं dr.amit maheshwari आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूं। जय हिंद, जय भारत।